नमस्कार, सबा शाहिद शेख के साथ कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप। आज बात उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी के बारे में जो आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए हैं। वो है मुख्तार अंसारी। दूसरी खबर में बात माफियाओं की, तीसरी खबर में बात अतीक अहमद की, चौथा है Gyanvapi. सबसे पहले बात मुख्तार अंसारी की। समाजवादी पार्टी के विधायक अभय सिंह के साले संदीप सिंह के नागालैंड से बने फर्जी आर्म्स लाइसेंस को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। इस मामले की जांच में अब माफिया Mukhtar Ansari gang और आर्म्स सेक्शन के बीच की मिली भगत सामने आ रही है। इस मामले की जांच यूपी एसटीएफ के जरिए की जा रही है। जांच में सामने आया है कि नागालैंड से बनाए गए कई लाइसेंस को यूपी के अलग-अलग जिलों में एक ही समय पर ट्रांसफर किया गया था। यूपी एसटीएफ ने इस मामले में लखनऊ के साथ गाजीपुर, वाराणसी, मऊ और जौनपुर समेत कई जगहों पर जब आर्म्स लाइसेंस की जानकारी जुटाई तो पता चला कि एक ही समय पर नागालैंड से लाइसेंस यूपी के कई जिलों में ट्रांसफर किए गए थे। एसटीएफ का कहना है कि लाइसेंस से जुड़े इस खेल में कई कलेक्टर के कुछ कर्मचारी भी जुड़े हैं। एसटीएफ ने जब इस मामले में पूछताछ की तो कई अहम जानकारियां भी सामने आई हैं। एसटीएफ के मुताबिक जांच में पता चला है कि ये गिरोह दूसरे राज्यों में बने शस्त्र लाइसेंस को यूपी के किसी जिले में ट्रांसफर करा लेता था। इस दौरान अगर किसी तरह के दस्तावेजों की कमी सामने आती है तो उसे भी वकीलों के जरिए तैयार करवा लिया जाता था। इस तरह से कई बार यूपी में लाइसेंस ट्रांसफर के लिए फर्जी दस्तावेज भी लगाए जाते थे। दरअसल एसटीएफ का दावा है कि संदीप सिंह के लाइसेंस को ट्रांसफर कराने में भी ऐसे ही दस्तावेज लगाए गए थे। यही वजह है कि आर्म्स लाइसेंस से जुड़े दस्तावेज दिखाने से कर्मचारी बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। एसटीएफ की टीम इस मामले में तेजी से जांच में जुटी हुई है और सबूत इकट्ठा कर रही है। माना जा रहा है जल्द ही एसटीएफ की टीम नागालैंड भी जा सकती है तो दस्तावेजों से संबंधित जानकारी इकट्ठा कर सकती है। दूसरी खबर में बात माफियाओं की। यूपी के गोरखपुर में माफियाओं पर पुलिस का शिकंजा कसता चला जा रहा है। माफिया अजीत शाही, सुधीर सिंह के बाद अब mafia rakesh yadav ने गोरखपुर के सिविल कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। फरार राकेश यादव के घर बुलडोजर चलाने की कवायद को पूरा करने के लिए जीडीए द्वारा नक्शा और अन्य कागजातों की जांच के बाद ही उसके खौफ का काउंटडाउन शुरू हो गया था। उसके घर वाले भी बुलडोजर चलने की उड़ती हुई खबर के बाद से दहशत में रहे हैं। पुलिस के दबाव की वजह से राकेश यादव ने सिविल कोर्ट में सरेंडर कर दिया। दरअसल गोरखपुर में नब्बे के दशक में आतंक का प्राय रहे mafia rakesh yadav ने सिविल कोर्ट में सरेंडर कर दिया। बाबा के बुलडोजर का खौफ माफियाओं के सिर पर चढ़कर बोल रहा है। यही वजह है कि राकेश यादव ने सरेंडर करने में ही भलाई समझी। पुलिस उसकी तलाश में लगातार उसके ठिकानों पर दबिश भी डाल रही थी। नब्बे के दशक में अपराध में कदम रखने वाले इस माफिया पर बावन मुकदमे दर्ज हैं। सबसे ज्यादा चर्चा में वो 25 मार्च उन्नीस सौ छियानवे को तब आया जब मानीराम के तत्कालीन विधायक ओम प्रकाश पासवान की मालहन पार रोड पर चुनावी जनसभा में बम मारकर हत्या कर दी गई और राकेश यादव को मुख्य आरोपी बनाया गया। अंडरग्राउंड होकर जमीन का धंधा करने वाला mafia rakesh yadav बदमाशों की सूची में गोरखपुर जिले के टॉप टेन और प्रदेश के टॉप इकसठ में शामिल है। राकेश यादव की जड़ें जमीन के धंधे में इतनी गहरी है कि विवादित भूमि पर कब्जा करने से लेकर उसे बेचने तक में कोई हस्तक्षेप नहीं करता है। पुलिस को कई दिनों से उसकी तलाश थी, लेकिन कहीं कोई सुराग नहीं मिल रहा था। mafia rakesh yadav ने पुलिस को चकमा देते हुए कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया। ओम प्रकाश पासवान की हत्या मामले में जेल से छूटने के बाद उसने लंबे समय तक नेपाल में शरण ले ली थी। mafia rakesh yadav पर दर्ज मुकदमों में से छह मामलों में अब पुलिस कोर्ट में पैरवी करेगी, कोर्ट में गवाही साक्ष्य प्रस्तुत करेगी ताकि सजा हो सके। वहीं राकेश यादव के अधिवक्ता निलय कुमार मिश्रा ने बताया कि राकेश यादव वर्तमान में किसी भी मुकदमे में वंचित नहीं है। प्रशासन का दबाव रहा है कि वो किसी भी मुकदमे में जेल चले जाए। प्रशासन के दबाव के एक मुकदमे में जमानत निरस्त कराकर उन्हें जेल भेज गए, भेज दिया गया था। उनके ऊपर विधायक ओम प्रकाश पासवान की हत्या का मुकदमा रहा है, जिसमें वो साल 2018 में ही बरी हो चुके हैं। अधिकतम मुकदमे में वो बरी हो चुके हैं। 2020 से 2022 के जो मुकदमे हैं वो आरोपी बनाए गए हैं। जेएम प्रथम की कोर्ट में 11 बजे उन्होंने सरेंडर किया है। चिलुआतल के एक तीन सौ सात के मुकदमे में उन्हें जमानत कराया गया है। उन्होंने बताया कि पुलिस उनके ऊपर 50 से अधिक मुकदमे बताती है, लेकिन उनके ऊपर वर्तमान में सिर्फ पांच मुकदमे हैं। पूर्व के सारे मुकदमे खत्म हो चुके हैं, उसमें वो दोषमुक्त हो चुके हैं। तीसरी खबर में बात अतीक अहमद की। mafia Atiq Ahmed के कब्जे से मुक्त कराई गई जमीन पर छिहत्तर फ्लैट गरीबों के लिए बनकर लगभग तैयार किए जा चुके हैं। इस फ्लैट को अब अंतिम रूप दिया जा रहा है, फाइनल टचिंग का काम चल रहा है। पीडीए के अधिकारियों की माने तो हफ्ते दस दिन के अंदर ये फ्लैट पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। ये फ्लैट प्रयागराज के लूकरगंज इलाके में तैयार किए जा रहे हैं। इन मकानों को भगवा रंग से रंगा गया है। माफिया अतीक की खाली कराई हुई जमीन पर गरीबों को उनके सपनों का घर मिलने का सपना अब जल्द पूरा होने जा रहा है। अब तक छह हजार इकहत्तर लोगों ने फ्लैट पाने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है, यानी कि एक फ्लैट पर अस्सी दावेदार हैं। प्रयागराज में बाहुबली पूर्व सांसद अतीक अहमद के कब्जे से लूकरगंज में मुक्त कराई गई एक हजार सात सौ इकतीस वर्ग मीटर भूमि पर आशियाना बनाने का काम लगभग पूरा हो चुका है। इसके लिए छह हजार इकहत्तर लोगों के ऑनलाइन आवेदन पीडीए को मिले थे। ज्यादातर आवेदनों के सत्यापन कराए जा चुके हैं। पीडीए सचिव अजीत कुमार चौहान के मुताबिक अब ये लॉटरी के माध्यम से इसी महीने गरीबों को आवंटित किए जाएंगे। Mafia Atiq Ahmed की जमीन पर प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत कुल छिहत्तर फ्लैट बनाए जाने हैं। इसमें लोगों के लिए पार्किंग की सुविधा, कम्युनिटी हॉल और कॉमन एरिया भी दिया गया है। इन फ्लैटों में अब फिनिशिंग का काम किया जा रहा है। आपको बता दें कि इन छिहत्तर फ्लैट के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदकों को पाँच हजार सिक्योरिटी मनी जमा करानी होगी। लोगों को फ्लैट लॉटरी के माध्यम से दिए जाएंगे। रजिस्ट्रेशन करने और सिक्योरिटी मनी जमा करने के बावजूद अगर घर नहीं मिलता है तो सिक्योरिटी मनी आवेदक को रिफंड कर दी जाएगी। फ्लैट के लिए किए गए आवेदकों की पात्रता प्रयागराज विकास प्राधिकरण डूडा के जरिए जांच कराएगा। जो लोग पात्र होंगे उन्हें लॉटरी के माध्यम में से प्रयागराज विकास प्राधिकरण इन छिहत्तर फ्लैट का आवंटन करेगा। चौथी खबर में बात ज्ञानवापी की। Gyanvapi-Shringar Gauri मुकदमे के मुख्यवादी और विश्व वैदिक सनातन संघ के संस्थापक जितेंद्र सिंह बिसेन ने ज्ञानवापी से जुड़े सभी मामलों से खुद को अलग करने की घोषणा की है। इससे पूर्व जितेंद्र सिंह के वकील शिवम गौर ने इस मामले से खुद को हटा लिया था। जितेंद्र सिंह ने इस संबंध में जानकारी दी है कि जितेंद्र सिंह के यहाँ जारी एक बयान में कहा है, मैं और मेरा परिवार ज्ञानवापी से जुड़े उन सभी मामलों से स्वयं को अलग कर रहे हैं जो देश और धर्म के हित में हमारे परिवार ने विभिन्न अदालतों में दायर किए थे। उन्होंने कहा, इन सभी मामलों को दायर करने के बाद से मुझे और मेरे परिवार को हर तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है। इस धर्म युद्ध को लड़ते हुए हज-, हमारे समाज द्वारा हमें ही गद्दार घोषित किया जा चुका है। मुख्यवादी सिंह ने कहा कि शासन ने केवल हमें ही प्रताड़ित किया। ऐसे में शक्ति और सामर्थ्य समिति होने की वजह से इस धर्म युद्ध को अब मैं अब और नहीं लड़ सकता, इसलिए मैं ये युद्ध छोड़ रहा हूँ। इस धर्म युद्ध को शुरू करके शायद मैंने अपने जीवन में सबसे बड़ी गलती की। उन्होंने कहा, ये समाज केवल धर्म के नाम पर नौटंकी करके समाज को भ्रमित करने वालों के साथ है। अपना सर्वस्व न्यौछावर करके देश और समाज की रक्षा का कार्य करने वाले व्यक्ति को अपने ही समाज द्वारा उपेक्षित और अपमानित किया जाता है। क्षमा चाहता हूं, अब और नहीं सहा जाता। सिंह के अधिवक्ता शिवम गौर ने एक बयान जारी कर कहा, मैं ज्ञानवापी मामले में दो हज़ार इक्कीस से और श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले में 2022 से लगातार पैरवी करता आ रहा हूं और लगभग एक साल से दिल्ली का अपना सारा काम छोड़कर ज्ञानवापी मामले को संभाल रहा हूं। उन्होंने कहा, मुझे ज्ञानवापी संबंधी सभी मामलों के लिए जितेंद्र सिंह बिसेन ने ही अधिवक्ता नियुक्त किया था, परंतु कुछ समय से उनसे अस्पष्ट चर्चा और संपर्कहीनता के चलते मैं इन दोनों मामलों से जुड़े सभी मुकदमों से बतौर अधिवक्ता हट रहा हूं। जितेंद्र सिंह ने कहा कि पैरवी के लिए मैंने मई 2022 से अब तक कोई फीस नहीं ली है। गौरतलब है कि जितेंद्र सिंह बिसेन ज्ञानवापी परिसर के मां श्रृंगार गौरी के नियमित दर्शन पूजन की मांग करने वाले मुकदमे के मुख्य पैरोकार रहे हैं। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा, नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे। आप बने रहिए Capital TV uttar pradesh के साथ। नमस्कार।